नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका सेल स्टेडी के इस चैनल में आज की जो वीडियो है वो होने वाली है कि इंडिया जापान और उस्टेलिया इन तीनों देशों ने मिलकर एक काम करने की कोशिश किया यानि कहेंगे कि कुछ टाइम बाद उस काम को इंप्लिमेंट किया जा जो चाइना जो सप्लाई कर रहा है जो एक ऐसा देश है जो सप्लाई को पहचान के बैठा हुआ है उस सप्लाई चेन को तोड़ कर इंडिया और जापान और उस्टेलिया के अंदर शिफ्ट किया जाए तो ये जो काम है इस काम को करने की सबसे पहले कोशिश किया है जापा को तोड़ कर इन तीनों देशों में शिफ्ट किया जाए आज की इस वीडियो में इन सब चीजों को देखने वाले और बारी की से डिसकस करेंगे चलिए फिर शुरू करते हैं तो ये रहे जापान के प्राइम मिनिस्टर यहां पर भारत के प्राइम मिनिस्टर ने इस चीज की शुरूरात किया जो जापान के मिनिस्टर ओफ एकनोमी है यहां पे लिखा हुआ है ट्रेड अंड इनिस्टरी इन्हों ने एक आइडिया दिया है आइडिया क्या दिया है सप्लाई चेन रिजिलियन्स इनिसियेटिव अब आप इस शब्द को थोड़ा पैचान लीजिए सप्लाई सप्लाई का मतलब होता है पूर्ति यह फिर से हैंगो क्या क्या सप्लाई सप्लाई का मतलब होता है पूर्ति और चेन यानि श्रिंकला सप्लाई यानि पूर्ति यानि श्रिंकला resilience यानि हम कहेंगे कि टिकाऊ एक तरीके से टिकाऊ और initiative यानि शुभारम किया है यानि supply chain resilience initiative इसको आप ऐसे याद रख लिजिए S C R I इसकी शुरुआत किया है किसने शुरुआत किया है यह शुरुआत किया है जापान ने यह एक news आई है यह इन्होंने क्यों किया है इंडिया, जापान, उस्टेलिया supply chain in the works to counter China जायर सी बात है इन्होंने चाइना को counter करने के लिए इस सब चीज़ें किया है अब क्यों कर रहे हैं चाइना को अभी हाल फिलाल में आपके सामने जिस तरीके से जो महामारी फैली हुई है वो इसी देश की देन है जो coronavirus जो फैला है वो चाइना के वज़े से तो फैला है और एक तो इसने वो कर दिया मतलब एक तो चोः उपर सीना चोः मतलब इसने एक तो corona है फैला है, उपर से ये मान भी नहीं रहा इस बात को और दूसरी दुनिया के जो देश है उनको दबाने की पूरी तरिके से ये काम कर रहा है तो इस चीज को रोकने के लिए जापान के जो प्राइम इनिस्टर है उन्होंने ये इनिसिटीव उठाया है एक तरीके से मैं आप लोगों को बता देता हूँ थोड़ा सा आपको मैं बताता हूँ भारत जो देश है हमारा जो हमारा प्यारा भारत है वो medicine के सेक्टर में यानि फार्माशुटिकल के सेक्टर में हम यह कह सकते हैं कि पूरी दुनिया में जितने भी जब डेवलोप्ट या बहुत सारे देशों के अंदर जाती है यानि भारत का इस चीज में कोई टकर में है यानि नमबर वन कंट्री है दवाई के दवाई उपलब्द कराने के मामले में और भारत की नहीं कमजोरी है कमजोरी यह है कि यह जो भारत जो दवाई जो बनाता है उसके लिए जो raw material है इसके बारे में मैं एक तरीके से यह कह सकता हूँ कि एक raw material है इसके बारे में मैं पूरी detail से नहीं जाओंगा एक raw material है जैसे kerosene हम लेते हैं तो उसमें जो paracetamol होता है वो चाइना से आते है इतनी बाद समझोर लो तो एक कहीं ना कहीं हम भारत जो भारत जो देश है वो च अब ना कौन सी देशं किस चीज के लिए डिपेंड है चाइना जो है वो किस चीज को सप्लाइ कर रहा है यह जो चीजें है यह चार थे ऑस्टेलिया हो गया, इंडिया, जपान और अमेरिका यह चारों देश जो है न वो यह चीज़ें समझ चुके थे आप दूसरी इसको नहीं बहुत बारिके से समझाता हूँ, एक बार थोड़ा सब को अपने पास्ट के अंदर लेके जाते हैं, अपने हितियास के अंदर लेके चलते हैं, हितियास का मतलब कि दादा भाई नोरोजी जो थे, इस तीज को समझ न थोड़ा, दादा भाई नोरोजी थे उन्हो भारत के अंदर आके जो बारत के वयपार खतम करके यहां के लोगों को बेरजगार बना दिया यहां के जो रूपेーホे खतम कर दिया उन्होंने अपनी इस थि Изोरी के अंदर बहुत अच्छे से समझाय हुए जो ब्रिटेन में जो जाता था बाहर के देशों में जा जाता था तो वहां पर जो लोग पहनते थे तो उस बहुत गरव महसूज करते थे बहुत अपने आपको मतलब रिच समझते थे कि भी भारत का जो कपड़ा पहनते हैं अब इस चीज को इन्हों ने जो ब्रिटेन वालो जो बहुत है वहां शुरू करते है जिस से क्या हुआ जो हमारा जो भ coil पार है वो खतम होना शुरू हुआ और हमारे ही वैपार के कारण unemployment generate हुआ, पैसे खतम हुए जिसे बेरोजगार होने शुरू हो गए, और यही काम जो है वो चीन कर रहा है यही काम जो है वो चीन ने कर रखा है for example मैं बताता हूँ देखो, चीन से ज़्यादतर supply के अंदर हमारे पास क्या क्या आता है चीन से जो, जपान जो है, इस चीज को समझ चुका है देखो, चीन से जो एक तो आता है mobile यानि जो mobile होगे, जो electronic समान होगे जो electronic समान होगे electronic समान होगे, एक यह हो गया एक fabric हो गया, फैबरिक जिससे rare earth metal rare earth metal जो है, वो चाइना से आता है, यह rare earth metal क्या होता है जो हम battery होते हैं, हमारे phone के अंदर lithium जो battery होती है, उसके अंदर यह rare metal लगता है, और rare metal के जो भंडार है, सबसे ज़्यादा इस चीन के अंदर है, तो इस चीज को जो है वो जापान जो है वो समझ चुका है अब एक बर थोड़े से नहीं आपको फैक्ट बताता हूँ कि चाइना जो है इतना बड़ा मार्केट कैसे बन गया कि अभी फिलाल आप जानकर हिरान हिरान हो जाओगी इस चीज के अंदर कि 2003 के अंदर 2003 के अंदर वर्ल्ड ट्रेड के अंदर मतलब कि पूरी दुनिया में जो वैपार होता था 2003 में उसमें चीन का जो चाइना का जो हिस्सा था 6.3% यानि 7% भी हिस्सा नहीं था और 2017 के आंकड़े हैं 2017 के आंकड़ों के अंसार जो चीन का जो पूरी दुनिया के अंदर वैपार होता है वो होता है 23.9% यानि 24% मैं ये कहूंगा कि अगर पूरी दुनिया में अगर 100 समान जो है उन 100 समानों का जो वैपार होता है पूरी दुनिया के अंदर जो 100 समानों की जरूरत होती है उसमेंसे 24 हमान जो है वो चीन के बने हुए होते है क्यूंकि चीन जो है यह सप्लाई जो है वो अच्छे से समझ जग है कि किस चीज को क्या सप्लाई चाहिए अब इस चीज को देखो हमारे देश की जो 2004 के आसपास मैं होता हूँ 2000 के जो बच्चे होंगे कि उस वक्त का जो रंग होता था, जो हुली के जो हम रंग यूज़ करते थे, जो माज़ा था, जो पतंग उड़ाने के लिए, जो माज़ा यूज़ किया करते थे, वो एक fix होता था, वो हमारी देश से बना हुआ होता था, लेकिन आज का महौल ऐसा हो गया है कि अगर हाल फिलाल में जैसे बाइकोट चाइना, बाइकोट चाइना का जो नारा लगा था, हाल ऐसा बना कि बाइकोट चाइना की जो टी-शेट है वो भी चाइना से बन के आ रही है, मतलब हम इतने डिपेंड हो गए चाइना के उपर, इ यह जब तक उस supply को तोड़ा नहीं जाएगा तब तक कोई भी देश जो है इसको counter नहीं कर सकता तो अब यह करेंगे क्योंकि साफसी जायर सी बात है कि करोना इस देश ने फ़लाया और जैसे तैसे यह जो दूसरे देशों को दबाने के आसपास के देशों को जैसे चोटे मोटे जो देश होगे और इन सब चीजों को तो ये छोटे मोटे देश समझ नहीं पा रहे हैं जो इस चाइना की जो चाल है इस चीज को समझ नहीं पा रहे हैं लेकिन जो भी जो मैंने देश बचाए जो चार जो देश थे जैसे हमारे जो देश होगे भारत हो गया या फिर जापान हो गया अस्ट् और भारत इन्हों ने क्या किया एक initiative उठाया supply chain resilience initiative जिससे जो है यह supply है यह जो तोड़ी जाएगी चाइना से और उस चीज को तोड़ कर यह shift किया जाएगा भारत के अंदर या जापान के अंदर और उस्चेलिया के अंदर for example जैसे कि जो कच्चा पदार जो है कपास जो है वो कपड़े बनाने के लिए हम कपास जो यूज करते हैं और कपास को जो है वो भारत के अंदर production उसकी ज़्यादा की जाएगी और भारत का market चाहिए भारत का machine चाहिए वो तो वो जो है वो अब जापान के अंदर उसे मिलनी चुरू हो जाएंगे अभी फिलाल में ये एक map है इसके अंदर आपका जो जो ग्राफिक लोकेशन है वो भारत और शेलिया और जापान की इससे समझ सकते हैं यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर अब इस चीज को उठाने के लिए जो जापान के जो प्राइम निस्टर हैं उन्होंने क्या किया है इन्होंने ये का है कि 2.2 बिलियन डॉलर का वो जो है वो उनको यानि 15,000 करोड 15,000 करोड का 15,000 करोड की जो है वो साहिता देंगे उन कमपनियों को जो चाइना से निकल कर वापस जापान के अंदर बसेंगी मतलब कि जो कमपनी जो थी इन्होंने इननोंने कहा कि यह जो चीन है हमें ट्रेड में बहु जादा benefit देता है हमें यहाँ पर जमीन उपलब्द करवाता है जो चीज उपलब्द कराता है और tax में बहु जादा benefit होते है यहाँ पे हमें raw material बहुत मिलता है अब इसको raw material को ज़ऱ समझो जो जपान है ना इसका मैं ये कहूँगा कि एक तिहाई हिस्सा भी यहाँ पर पूरी जपान का एक तिहाई हिस्सा भी इतना नहीं है कि यहाँ पर कच्छा पदार्थ जैसे कि कपास जो है यहां पर उगाने के लिए खेती करने के लिए यहां पर एक त्याई सबी जो लैंड उपलब नहीं है यह टोटल चार आइलेंड के उपर तो बसा हुआ है यह जापान जो है चार आइलेंट पे बसा हुआ है तो इन्हों ने अपने आपको टेक्निकल यानी इनोवेटीव में मोस्ट इनोवेटीव कंट्री आती है जपान, इनोवेशन के अंदर आपने आपको स्ट्रोड कर रखा है पूरी वर्ल्ड के अंदर तीसरे नमबर पर इसकी ट्रेड एकनोमी आती है इसकी लार्जस एकनोमी के रूप में देखा जाता है जापान को पूरी दुनिया के अंदर अब इनके पास खेती के लिए तो जगा है नी तब वहांपर जो है अब इनके पास जमीन तो है तो इन्होंने तो अपने हैंको टेकनलोजी में स्टोंग कर लिया जापनीज ने अब इनको जमीन चाही इनको क्चा पदार चाही तो इसलिए ये भारत को मिला रहे है क्योंकि भारत के पास आपको पता है कि अच्छी खासी जो है वो raw material है वो यहाँ पर raw material को बढ़ावा देगा प्रोडक्शन के अंदर बढ़ावा देगा जिससे क्या होगा कि यह जो अपना इनको जो है वो market मिल जाएगी जापान के अंदर जापान यह भी कह रहा है कि जो भी जो भी कमपनी चीन से निकल कर जो जापान में आएगी उसको 2.2 billion यानि 15,000 क्रोड का तो वो सायता देंगे उपर से उनको market भी provide कराएंगे वो market क्या provide कराएंगे वो भारत के अंदर औस्टेलिया के अंदर यह कह रहे हैं कि कम से कम हम तीन देश तो आपस में मिल जाएं हम इस चीन की जो करने की कोशिश कर रहा है जो दूसरे देशों को दबाने की कोशिश कर रहा है उस जाल के अंदर तो ना फजे उसको कही ना कहीं काउंटर करने की कोशिश की जाए तो मैं कहूंगा कि बहुत अच्छी जो प्राइम इनिस्टर जो जापैन के प्राइम इनिस् परना चाहिनीज जो है वो बहुत इंवर्टमेंट करने हैं जैसे ड्रीम इलेवन आपने सुना जो इन लेखने के जो IPL को बहुत जादा investment किया हुआ है और अब भारत ने वैसे ये दो चीजों के लिए अपने आपको मजबूत करने के लिए कदम उठाएं एक तो भारत जो है अपने आपको power center बनाएगा pacific ocean के अंदर और जो दो है दो काम करेगा एक देखे से power center बनाएगा दूसरा बड़ी बड़ी company और देशों के साथ मिल कर ये काम करेगा तो आने वाला टाइम देखने की वाली बात है कि कैसे ये भारत जो है भारत जापान और और उस्चेलिया ये तीनों देश मिल के supply chain resilience initiative वो कैसे जमीनी हकीकत पर लेकर आते हैं और बहुत अच्छा मैं कहूंगा कि बहुत अच्छा initiative है ये चीन को जो है वो रोखने की बहुत सक्जरूरत है क्योंकि पैसे के दम पर या धमका कर ये लोगों की जमीन को हड़प मतलब देशों की जमीनों को हड़पने की कोशिश में है रात में तो इसको रोकना बहुत जरूरी है तो बस आज के लिए इतना था थैंक्स फर वोचिंग दिस वीडियो बहुत जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में